Good evening all of you, सभी को गुड इवनिंग। वेलकम आपके अपने यूट्यूब चैनल H.R CLASSES में। आज की जो लेक्चर होने वाली है वह काफ़ी इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाली है, ठीक है। और अभी हम लोग जान रहे हैं कि हम लोग class_11th की mcq सीरीज़ को कवर कर रहे हैं और जो आपका सीरीज़ था उस सीरीज़ का जो क्लास है वो आपका पार्ट 4 है। और आपका जो फर्स्ट यूनिट है unit_dimension and_measurement, उसी से हम लोग अभी न्यूमेरिकल्स को कवर कर रहे थे और दिस इज़ द पार्ट 4। इससे पहले आपके टोटल 3 पार्ट आ चुके हैं जिसमें हम लोग अप्रॉक्सली प्रत्येक पार्ट में 20-20 क्वेश्चंस को कवर किए हैं, यानी टोटल अभी तक हम लोग टोटल 60 क्वेश्चंस को कवर कर चुके हैं। तो सबसे पहले आप लोग जाके पिछले वीडियो को देखें, जो जो नहीं देखे हैं, उसके बाद आप लोग इस वीडियो में आइएगा, सो ठीक है। और यह जो आपका mcq सीरीज है यह बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके jac exam, jac एग्जामिनेशन के लिए, साथ ही साथ आपका जो neet का एग्जामिनेशन है और जो आपका जेईई मेंस और एडवांस दोनों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आज का जो लेक्चर है इसमें हम लोग सारे के सारे आपके जो भी neet ईयर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं उनको कवर करेंगे, ठीक है। सो चलिए बिना लेट किए स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम हुआ संजय कुमार। तो आज का जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है कि the dimensional formula of surface tension is, यानी कि सरफेस टेंशन का डायमेंशन फार्मूला क्या होगा। यह जो आपका क्वेश्चन पूछा गया है वह पूछा गया है IPUB फार्मा में 2005 में। तो आप लोग जानते होंगे कि सरफेस टेंशन, सरफेस टेंशन बराबर होता है आपका फोर्स अपॉन लेंथ। क्या होता है? फोर्स अपॉन लेंथ। तो यहाँ से फोर्स का डायमेंशन फार्मूला क्या हो जाएगा, एम एल टी का power minus two upon length का क्या हो जाएगा, एल। सो एल से एल आपका कैंसल आउट, यानी कि ओवरऑल आएगा आपका एम एल का पावर 0 और टी का पावर माइनस टू, यानी कि जो सरफेस टेंशन का डायमेंशन फार्मूला होने वाला है वह हो जाएगा एम एल का पावर 0 और टी का power minus two. So option B will be right answer. कोई दिक्कत फ्रेंड्स? चलिए यहाँ से हम लोग इसका एसआई यूनिट निकालना चाहेंगे कि what is the SI unit of surface tension, यानी कि सरफेस टेंशन का एसआई यूनिट आपका क्या होगा। तो फोर्स है, फोर्स का होता है न्यूटन और लेंथ का मीटर, यानी हो जाएगा न्यूटन पर मीटर, ठीक है। चलिए देखते हैं फ्रेंड जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 13 देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन आपके बार बार neet के एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। ये जो पैटर्न है वो बहुत ही फेमस पैटर्न है neet के एग्जाम के लिए। या जो आपका क्वेश्चन पूछा गया है वाई, ये आपका पूछा गया है I M S B H U two thousand five में। कितना में पूछा गया है? दो हज़ार पाँच में। देखिए या फोर्स एफ इज गिवन, कि फोर्स आपका एफ आपका दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है? फोर्स इज इक्वल टू दिया हुआ आपका ए टी प्लस बी टी का एक्स वायर। क्या दिया हुआ है? A T plus B T का एक्स वायर, वेयर जहाँ पर आपका टी क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, टी आपका रिप्रेजेंट कर रहा है टाइम को। टी किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? टाइम को। तो बताना है कि बताइए ए का डायमेंशन और बी का डायमेंशन फार्मूला क्या होने वाला है। So according to principle of homogeneity, according to, to principle of homogeneity, principle of homogeneity के अकॉर्डिंग क्या बोलता है कि जो प्रत्येक टर्म का डायमेंशन फार्मूला है वह क्या होना चाहिए आपका सेम होना चाहिए। यानी कि लेफ्ट हैंड साइड का dimension formula right hand side के प्रत्येक टर्म के बराबर होना चाहिए। यानी फोर्स का डायमेंशन फार्मूला किसके बराबर हो जाएगा? ए टी के बराबर। तो यहाँ से यदि मतलब ए का मान निकालना चाहेंगे तो आपका आ जाएगा फोर्स अपॉन टाइम। अब फोर्स का डायमेंशन फार्मूला क्या हो जाता है? एम एल टी का पावर माइनस टू और टाइम का क्या हो जाता है आपका टी। सो ओवरऑल ये आपका आ जाएगा एम एल टी का पावर माइनस थ्री, यानी कि dimension of A will be M L T का पावर माइनस थ्री। जबकि देखिए हाँ, यही जो फोर्स है क्या प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी के अकॉर्डिंग ये जो फोर्स का डायमेंशन फार्मूला आपका B into T X Y के बराबर होगा या नहीं होगा? हो जाएगा ना। सो यहाँ से यदि हम लोग बी का मान निकालना चाहेंगे तो आपका आ जाएगा एफ अपॉन टाइम का एक्स वाई, और एफ आपका क्या है? फोर्स। सो फोर्स का डायमेंशन फार्मूला हो जाएगा एम एल टी का power minus two upon time का हो जाएगा टी और टी का पावर टू। सो ओवरऑल इसे सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा एम एल टी का पावर माइनस फोर, क्योंकि जो टी आपका नीचे है यदि यह ऊपर जाएगा तो कुछ इस प्रकार से हो जाएगा टी का पावर माइनस टू, और यह नीचे वाला ऊपर जाएगा तो हो जाएगा टी का पावर माइनस टू। यदि बेस से मत पावर क्या हो जाएगा? जुड़ जाएगा। यानी ए का जो डायमेंशन हो जाएगा वह हो जाएगा एम एल टी का पावर माइनस थ्री। क्या हो जाएगा? एम एल टी का power minus three, option A और डी दोनों में है। बी का क्या हो जाएगा? एम एल टी का पावर माइनस फोर, और ऑप्शन ए में देखिए एम एल टी का power minus four. So option A will be right answer कि the dimension formula of A will be M L T का पावर माइनस थ्री और बी का हो जाएगा आपका एम एल टी का पावर माइनस फोर। चलिए देखते हैं फ्रेंड जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है।
Question number fourteen, question number fourteen ये आपका जेक के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये आपका जेक में बार बार पूछा जाता है कि dimension of electric resistance is, यानी कि इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस का आपका डायमेंशन क्या होगा। तो देखिए अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ, किसके अनुसार, according to Ohm's law, Ohm's law के अनुसार आप लोग जानते हैं कि potential difference is equal to current into resistance, current into resistance. So यहाँ से हम लोग रेजिस्टेंस का मान निकालना चाहेंगे तो आपका आ जाएगा पोटेंशियल डिफरेंस अपॉन करंट। और एक बात और जान लीजिए कि पोटेंशियल डिफरेंस बराबर होता है आपका वर्क अपॉन चार्ज। क्या होता है? Work upon charge. सो यहाँ से पोटेंशियल डिफरेंस की जगह पर हम लोग क्या पुट कर सकते हैं, work upon charge into current, work upon charge into current. So electric resistance बराबर हो जाएगा डायमेंशन ऑफ वर्क, यानी कि dimension of electric resistance will be equal to dimension of work upon dimension of charge into dimension of current. So work का डायमेंशन आप लोग बताइए, वर्क का डायमेंशन हो जाएगा एम एल का पावर टू और टी का पावर माइनस टू, वेयर आपका जो चार्ज का डायमेंशन होता है वह होता है ए इंटू टी और करंट का होता है आपका ई ए, ठीक है। सो इसे आप ओवरऑल सॉल्व कीजिएगा तो आएगा आपका एम एल का पावर टू, टी का पावर माइनस थ्री और ए का power minus two. So M L का पावर टू, टी का पावर माइनस थ्री, ए का पावर माइनस टू। सो चलिए ऑप्शन में मैच करते हैं, एम एल का पावर टू, टी का पावर माइनस थ्री और ए का power minus two. So option C will be right answer. And this question is asked in A double I M S यानी एम्स 2005 में एक क्वेश्चन आपका पूछा गया था, ठीक है। चलिए अब एक बात आप लोग बताइए कि रेजिस्टेंस का एसआई यूनिट क्या होता है। तो रेजिस्टेंस का एसआई यूनिट होता है आपका, वह होता है ओम, और इसका जो सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन होता है ओम का वह इस प्रकार होता है, ठीक है। चलिए देखते हैं फ्रेंड जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। अच्छा पहले फिफ्टीन को देख लेते हैं कि parsec is the unit of, यानी कि पार्सेक आपका किसका यूनिट है। आपसे पूछा है कि पार्सेक आपका किसका यूनिट है। ऑप्शन ए में दिया हुआ है टाइम का, ऑप्शन बी में दिया हुआ है डिस्टेंस का, ऑप्शन सी में फ्रीक्वेंसी का और ऑप्शन डी में एंगुलर एक्सेलरेशन का। सो पार्सेक जो होता है वह आपका डिस्टेंस का यूनिट होता है। So option B will be right answer की डिस्टेंस, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है वह आपका एम्स 2005 में पूछा गया है। देखिए डिस्टेंस से रिलेटेड कुछ यूनिट जान लीजिए, जैसे आपका हो गया पार्सेक। पार्सेक जो है ये आपका सबसे बड़ा यूनिट है डिस्टेंस का, यानी कि लार्जेस्ट यूनिट ऑफ डिस्टेंस, यानी डिस्टेंस का सबसे बड़ा यूनिट आपका क्या होता है, पारसेक। देखिए डिस्टेंस का एक यूनिट होता है आपका लाइट ईयर, क्या होता है, लाइट ईयर। और साथ ही साथ एक और यूनिट होता है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। देखिए जो आपका लाइट ईयर है, जो आपका एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट है, ये सारे के सारे आपके डिस्टेंस के यूनिट हैं। देखिए एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट किसको बोलेंगे, ये आपका सन है और एक बॉडी आपका इधर ले लेते हैं अर्थ। तो सन और अर्थ के सेंटर के बीच की जो एवरेज डिस्टेंस होगी ना, उसी को बोल, बोलेंगे एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। यानी कि one astronomical unit is defined as कि the distance between the average distance between centre of sun and centre of earth. ठीक है, चलिए देख लेते हैं फ्रेंड जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पीछे था ना, सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन को आप लोग देखिए कि pascal second has the dimension of, यानी कि पास्कल सेकेंड का डायमेंशन किसके बराबर होगा। तो पास्कल किसका यूनिट होता है, प्रेशर का, यानी प्रेशर का डायमेंशन पहले लिखते हैं। प्रेशर का डायमेंशन होता है एम एल का पावर माइनस वन और टी का power minus two into second. Second किसका यूनिट होता है बाबू, टाइम का। सो यहाँ पर दे देंगे टाइम टी। सो ओवरऑल इसको क्या लिखेंगे, एम एल का पावर माइनस वन और टी का पावर माइनस वन, यानी कि जो आपका पास्कल सेकेंड का डायमेंशन आया वह आया एम एल का पावर माइनस वन और टी का पावर माइनस वन। जबकि आप लोग जानते हैं कि जो एनर्जी है, एनर्जी, एनर्जी का डायमेंशन फार्मूला होता है आपका एम एल का पावर टू टी का पावर माइनस टू। ठीक है, प्रेशर का भी जस्ट बताएँ हम कि प्रेशर का डायमेंशन फार्मूला होता है एम एल का पावर माइनस वन टी का पावर माइनस टू। और उसके बाद आपका है ऑप्शन नंबर डी में फोर्स, फोर्स का डायमेंशन फार्मूला होता है एम एल टी का पावर माइनस टू। तो देखिए इन तीनों में से किसी का डायमेंशन फार्मूला इसके इक्वल आया नहीं ना, यानी कि जो पास्कल सेकेंड है इसका डायमेंशन जो होगा वह कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी के बराबर होगा। So option B will be right answer. ठीक है, ये जो क्वेश्चन है वह ए एफ एम सी 2005 में पूछा गया है। ठीक है, चलिए देखते हैं जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है।
सत्रह नंबर क्वेश्चन, सेवनटीन नंबर क्वेश्चन को देखिए कि if force F length L and time T are the fundamental units, यानी कि जो आपका फोर्स है, जो लेंथ है और जो आपका टाइम है, ये आपके क्या हैं, fundamental units. Then the dimensional formula of mass will be, तब आपका मास का डायमेंशन फार्मूला क्या होगा बताना है। यानी हम लोग बोल सकते हैं कि जो मास आपका डिपेंड कर रहा है वह फोर्स का पावर ए पर डिपेंड कर रहा है, लेंथ का पावर बी पर डिपेंड कर रहा है और टाइम का पावर सी पर डिपेंड कर रहा है। देखिए ए बी सी जो यहाँ पर लिए हैं इसे हम लोग एट रैंडम लिए हैं। अब दोनों साइड क्या कर देते हैं, डायमेंशन को पुट कर देते हैं, तो मास का डायमेंशन एम हो जाएगा, इसके साथ एल का पावर जीरो और टी का पावर जीरो लिख दें, कोई दिक्कत नहीं। अब फोर्स का डायमेंशन फार्मूला क्या होता है, एम एल टी का पावर माइनस टू का होल पावर कितना हो जाएगा, ये इंटू लेंथ, लेंथ का डायमेंशन फार्मूला एल का whole power B into time, time का डायमेंशन फार्मूला टी का होल पावर सी। अब चलिए इसको ब्रेक डाउन कीजिएगा तो ओवरऑल आपका कितना आ जाएगा, एम का पावर ये, एल का पावर ये, टी का power minus two into L का पावर बी इंटू टी का पावर सी। देखिए जब दो क्वांटिटी मल्टीप्लाई होते हैं और दोनों का बेस क्या हो, सेम है, तो पावर आपका जुड़ेगा। सो यहाँ पर देखिए एम का पावर कितना हो जाएगा, ये इंटू, देखिए यहाँ पर भी एल है और यहाँ पर भी एल है, दोनों का बेस क्या है, सेम है, तो पावर आपका जुड़ेगा और टाइम में क्या हो जाएगा, सॉरी यहाँ पर माइनस टू ए हो जाएगा, so minus two A plus C, कोई दिक्कत है। जबकि लेफ्ट हैंड साइड में एम एल का पावर जीरो और टी का पावर जीरो। अब देखिए प्रिंसिपल ऑफ होमोजिनिटी के अकॉर्डिंग जो राइट हैंड साइड में एम का डायमेंशन है, एम का डायमेंशन कितना है, ये, ये डायमेंशन क्या आपका लेफ्ट हैंड साइड के बराबर होगा, नहीं, तो लेफ्ट हैंड साइड में एम का डायमेंशन कितना है, वन, डायमेंशन मतलब कि पावर, ठीक है। उसके बाद एल का पावर राइट हैंड साइड में कितना है, ए प्लस बी, जबकि एल का पावर लेफ्ट हैंड साइड में आपका जीरो है, ठीक है। टी का power right hand, right hand side में कितना है, तो minus two A plus C है, जबकि लेफ्ट हैंड साइड में आपका कितना है, जीरो। तो यहाँ से यदि बी का मान निकालना चाहेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस वन, और माइनस टू ए का मान वन हो जाएगा, प्लस सी बराबर जीरो, सो सी बराबर आपका कितना आ जाएगा, प्लस टू। यानी कि जो नया, जो नया आपका, सॉरी, जो मास का डायमेंशन फार्मूला होगा वह देखिए किस प्रकार लिख सकते हैं। एम का dimension formula will be एफ का पावर ए और ए का मान कितना है वन इंटू एल का पावर बी और बी का मान कितना है माइनस वन इंटू टाइम का पावर सी, सो सी का वैल्यू कितना है टू, सो हो जाएगा एफ एल का पावर माइनस वन और टी का power two. So option A will be right answer, ठीक है। और ये जो क्वेश्चन है आपका वह Jammu and Kashmir medical examination 2004 में पूछा गया है। चलिए देखते हैं जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 18। देखिए क्वेश्चन नंबर 18 जो है बाबू, एक क्वेश्चन को हम डायरेक्ट आप लोगों को क्लासरूम में लिखवाए होंगे ऐसा क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से जो दो फिजिकल क्वांटिटी है इसको मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करने पर क्या क्या आपका मिलेगा, ठीक है। सो उसमें हम बताए होंगे कि जो सी यानी कि कैपेसिटेंस, कैपेसिटेंस इनटू रेजिस्टेंस, यही ना पूछा है सी और आर का डायमेंशन फार्मूला किसके बराबर होगा। देखिए कैपेसिटेंस बराबर होता है आपका चार्ज अपॉन पोटेंशियल डिफरेंस, और चार्ज का डायमेंशन फार्मूला क्या होता है ए टी, जबकि पोटेंशियल डिफरेंस बराबर होता है वर्क अपॉन चार्ज। और यहाँ से यदि इसका डायमेंशन फार्मूला निकालना चाहेंगे तो वर्क का हो जाएगा एम एल टू टी का पावर माइनस टू और चार्ज का क्या हो जाएगा ए टी। सो यहाँ पर पुट कीजिए एम एल का पावर टू टी का power minus two upon A T. So A T आपका ऊपर चल जाएगा तो हो जाएगा ए का पावर टू और टी का पावर टू अपॉन नीचे हो जाएगा एम एल का पावर टू टी का पावर माइनस टू, यानी कि कैपेसिटेंस का जो डायमेंशन फार्मूला आ जाएगा वह हो जाएगा आपका ए का पावर टू टी का power two upon M L का पावर टू और टी का power minus two into resistance. तो अभी हमने जस्ट इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस का डायमेंशन फार्मूला पढ़ा है, दिखा देते हैं आप लोगों को। देखिए इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस का डायमेंशन फार्मूला क्या है, एम एल का पावर टू टी का पावर माइनस थ्री और ए का पावर माइनस टू। सो कहाँ पर था स्लाइड, और अभी जस्ट हमने बताया कि जो आपका इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस है, इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस का डायमेंशन फार्मूला हम लोग पढ़े हैं एम एल का पावर टू टी का पावर माइनस थ्री और ए का पावर माइनस टू, यही ना पढ़े हुए हैं। तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस का यदि पुट करेंगे तो एम एल का पावर टू टी का पावर माइनस थ्री और ए का पावर माइनस टू इतना है। अच्छा देखिए एम से एम आपका कैंसल आउट, एल टू से एल टू कैंसल आउट। देखिए ए टू प्लस है और यहाँ पर ए टू माइनस में है, यानी कि ए का पावर माइनस टू इंटू ए का पावर टू कैंसल आउट कर देगा। अब यहाँ से देखिए ये जो टी का पावर माइनस टू नीचे है ऊपर जाएगा तो कितना हो जाएगा, टी का पावर फोर इंटू टी का power minus three. So overall आपका कितना आ जाएगा, केवल और केवल टी बचेगा। यानी कि सी आर का जो डायमेंशन फार्मूला होगा वह एम का पावर जीरो एल का पावर जीरो इंटू टी होगा। सो ऑप्शन ये will be right answer. कोई दिक्कत है फ्रेंड्स? चलिए देखते हैं जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन अभी जस्ट जो हम लोग सेकंड लास्ट क्वेश्चन किए हुए थे वैसा ही है इसमें। तो फिर से इसको देखते हैं कि इन या सिस्टम ऑफ यूनिट्स, यूनिट्स के एक सिस्टम में फोर्स आपका एफ है, एक्सेलरेशन आपका कैपिटल ए है और टाइम आपका टी है। इसे हम लोग क्या करते हैं, फंडामेंटल यूनिट के जैसा सेलेक्ट करते हैं या फिर लेते हैं। तो बताइए एनर्जी का डायमेंशन फार्मूला आपका क्या होगा। तो आप यहाँ पर डायरेक्ट क्या लिखिएगा कि एनर्जी डिपेंड अपॉन फोर्स का पावर ये, एक्सेलरेशन का पावर बी इंटू टाइम का पावर सी। अब चलिए दोनों साइड डायमेंशन पुट कर देते हैं तो हो जाएगा एनर्जी का एम एल टू टी का power minus two which is equal to force, force का हो जाएगा एम एल टी का पावर माइनस टू का होल पावर ये, और एक्सेलरेशन का हो जाएगा आपका एल टी का पावर माइनस टू का होल पावर बी और टाइम का हो जाएगा बाबू टी का होल पावर सी। अब चलिए इसको सॉल्व करेंगे तो एम का पावर कितना आ जाएगा ए इंटू एल का पावर आपका आ जाएगा ए प्लस बी, क्योंकि पावर का पावर यहाँ से एल ये आएगा और यहाँ से आ जाएगा आपका इंटू एल बी, अगर बेस से मत पावर जुड़ेगा। अब टाइम में देख लीजिए, सो टी का power minus two A minus two B plus C इतना आ जाएगा, जबकि लेफ्ट हैंड साइड में एम एल का पावर टू टी का पावर माइनस टू। अच्छा बताइए प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी के अकॉर्डिंग ये बराबर आपका कितना हो जाएगा वन। अब एल का पावर इक्वेट कीजिए, सो ए प्लस बी बराबर टू, तो यहाँ से बी बराबर कितना आ जाएगा बाबू वन आ जाएगा ना। अब टी का पावर इक्वेट कीजिए, so minus two A minus two B plus C बराबर माइनस टू, ए का मान कितना है one, so minus two, B का मान कितना है one, so minus two plus C बराबर इधर भी आपका हो जाएगा minus two, so minus two से माइनस टू कैंसिल आउट, यानी सी बराबर आपका कितना आ जाएगा टू आ जाएगा। तो एनर्जी का जो डायमेंशन फार्मूला होगा फोर्स, एरिया और टाइम को फंडामेंटल यूनिट लेने के टर्म में तो एफ का पावर कितना है ये, और ये का मान वन इंटू एक्सलेशन, एक्सलेशन का पावर बी और बी का पावर सॉरी बी का value one into time, time का पावर सी और सी का मान टू, यानी कि एनर्जी का जो डायमेंशन फार्मूला होगा फोर्स, एक्सलेशन और टाइम के रिस्पेक्ट में वो हो जाएगा एफ ए टी का power two. So option A will be right answer, F A T का पावर टू। कोई दिक्कत यहाँ तक कि नहीं को कि the dimension formula will be F A, F A T का पावर टू। चलिए, और ये जो क्वेश्चन आपका पूछा गया है B H U Banaras Hindu university दो हज़ार पाँच में पूछा गया है। चलिए देखते हैं फ्रेंड जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। ऐसे क्वेश्चन जनरली आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। और ये जो क्वेश्चन है आपका central board of secondary education यानी कि सीबीएसई बोर्ड में पूछा गया था दो हज़ार पाँच में। चलिए देखते हैं फ्रेंड कि the ratio of dimension of Planck constant and that of moment of inertia is the dimension of, यानी कि जो आपका प्लांक कांस्टेंट है, प्लांक कांस्टेंट का dimension upon moment of inertia का डायमेंशन का जो रेशियो है किस फिजिकल क्वांटिटी के डायमेंशन के बराबर आएगा। तो आप लोग जानते हैं कि प्लांक कांस्टेंट का डायमेंशन फार्मूला क्या होता है, एम एल का पावर टू और टी का power minus one upon moment of inertia का क्या होता है, एम एल का पावर टू, क्योंकि मोमेंट ऑफ इनर्शिया बराबर होता है आपका मास इंटू डिस्टेंस का एक्स वायर। सो मास का हो जाएगा एम और डिस्टेंस का एक्स वायर का हो जाएगा एल टू। सो मास से मास कैंसल आउट और एल टू से एल टू कैंसल आउट, यानी कि ओवरऑल जो आपका रेशियो का जो डायमेंशन बचेगा वह बचेगा टी का पावर माइनस वन। और टी का पावर माइनस वन किसका डायमेंशन होता है, फ्रीक्वेंसी का। किसका होता है, फ्रीक्वेंसी का। सो प्लांक कांस्टेंट का, the ratio of dimension of Planck constant to moment of inertia will be equal to dimension of frequency. So option A will be right answer. देखिए फ्रीक्वेंसी का जो एसआई यूनिट होता है इसको बोलते हैं हर्ज। क्या बोलते हैं, हर्ज। देखिए एंगुलर मोमेंटम का डायमेंशन फार्मूला भी होता है आपका एम एल का पावर टू टी का पावर माइनस वन, और यही जो डायमेंशन फार्मूला है ये आपका प्लांक कांस्टेंट का होता है, यानी कि प्लांक कांस्टेंट और एंगुलर मोमेंटम का डायमेंशन फार्मूला क्या होगा आपका, सेम होगा। कोई दिक्कत है? यानी कि the dimensional equation of Planck constant and angular momentum will be same. चलिए देखते हैं फ्रेंड जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है Question number twenty one, question number twenty one जो है आपका वह एरर से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो देखते हैं कि इफ़ x बराबर a का पावर थ्री, देखिए क्या दिया हुआ है, x बराबर a का पावर थ्री इंटू बी का power two upon under root c into d and percentage error in A B B C and D are, यानी कि जो आपका परसेंटेज एरर है ए बी सी डी में वह है आपका वन परसेंट, फिर है आपका टू परसेंट, फिर है आपका फोर परसेंट, अच्छा एक्स में केवल आपका ए का दिया हुआ है, बी सी और डी। देखिए बी में आपका है टू परसेंट और सी में है आपका फोर परसेंट और साथ ही साथ आपका डी में भी जो दिया हुआ है वह कितना है फोर परसेंट। यानी कि यहाँ पर हम लिख देते हैं परसेंटेज एरर ऑफ ए, ए में जो परसेंटेज एरर है वह है आपका one percent. Percentage error of B, B में जो आपका परसेंटेज एरर है वह है आपका two percent. Percentage error of C, C में जो परसेंटेज एरर है वह है आपका फोर परसेंट और परसेंटेज एरर ऑफ डी ये आपका कितना है फोर परसेंट। ठीक है, ये आपका क्वेश्चंस में दिया हुआ है और फिजिकल क्वांटिटी आपका दिया हुआ है x बराबर ए का पावर थ्री इंटू बी का पावर टू अपॉन, इसको क्या लिख सकते हैं, सी का पावर हाफ लिख सकते हैं इंटू डी का पावर हाफ। तो हम लोगों को बताना है कि find the percentage error in x, कि एक्स में आपका परसेंटेज एरर कितना होगा। So percentage error of x बराबर, देखिए एक्स आपका किस पर डिपेंड कर रहा है, ए पर, फिजिकल क्वांटिटी ए पर, और ए का पावर कितना है three, so three into A पर आपका एरर कितना है वन परसेंट प्लस एक्स आपका किस पर डिपेंड कर रहा है बी पर, और बी का पावर कितना है दो इंटू बी पर आपका एरर कितना है टू परसेंट प्लस एक्स आपका किस पर डिपेंड कर रहा है सी पर, और सी का पावर कितना है one upon two into C पर परसेंटेज एरर कितना है फोर परसेंट, यहाँ से देखिए प्लस एक्स आपका किस पर डिपेंड कर रहा है डी पर, और डी का पावर कितना है वन अपॉन टू इंटू और डी का परसेंटेज एरर कितना है फोर परसेंट। सो ओवरऑल इसे सॉल्व कीजिएगा तो आएगा आपका three percent plus four percent plus two percent plus two percent. So three plus four कितना हो जाएगा सेवन परसेंट प्लस फोर Percent which is equal to eleven percent, यानी कि एक्स में जो आपका टोटल एरर आएगा वह कितना आएगा, अलेवन परसेंट आने वाला है। So option C will be right answer eleven percent. ठीक है, ये जो आपका क्वेश्चन पूछा गया है बाबू, ये आपका वर्धमान मेडिकल कॉलेज दो हज़ार दो में पूछा गया था। ठीक है, सो हम लोग आज के लिए इतना ही रखते हैं बाबू, मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। और जो आपका यूनिट एंड डायमेंशन का पार्ट फाइव होगा, आज जो क्लास वह थोड़ी सी छोटी हो गई है बिकॉज आज नेटवर्क का इश्यू बहुत ज़्यादा था, इसके लिए हमको रिकॉर्डेड भी डालना पड़ रहा है। So thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। यदि वीडियो आप लोगों को पसंद आ रहा है तो वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। So thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।